तो आज बजट आपके सामने पेश किया जा चुका है 24 जुलाई 2024। जी हाँ, ये आज की बजट की डेट थी। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, आज से ठीक 33 इयर्स पहले 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में फर्स्ट डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का आइकॉनिक बजट आया था। पूरे वर्ल्ड को इंडियन इकोनॉमी के लिए खोल दिया था। ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन का लिए दरवाजे खोल दिए थे और वो एक आइकॉनिक बजट था जहां से इंडिया में इक्विटी कल्ट की स्थापना हुई थी। और हाँ, इसी कारण से उस समय के पीएम पीवी नरसिंह राव जी को father of Indian economic reforms कहा जाता है। और आज सेम दिन वही बजट आना हमारे लिए एक अजीब सा संयोग था। लेकिन इस बजट में हुआ क्या, यदि हम स्टॉक मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो हमें सिर्फ और सिर्फ बुरा ही दिखता है। रीजन साफ है कि बुरा तो दिखना ही चाहिए, क्योंकि यदि हम देखते हैं कि स्टॉक मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से जो डायरेक्ट कनेक्टेड है उनके लिए क्या किया। नंबर एक, फ्यूचर ऑप्शन एसटीटी बढ़ा दिया गया, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बढ़ा दिया गया, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बढ़ा दिया गया, ये सब बढ़ा दिए। लेकिन इसके पीछे माइंडसेट क्या था, इसको हम जानने की कोशिश करते हैं। पिछले पंद्रह दिन से हम बार-बार एक ही बात सुन रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से या सेबी की तरफ से कि फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग बहुत ज्यादा हो रही है, इसको कंट्रोल किया जाना चाहिए। दूसरी बात हम ये सुन रहे हैं कि बाजार में तेजी बहुत ज्यादा है, मिड कैप स्मॉल कैप से बच के रहना चाहिए। इस तरह का कॉशन का साइन सरकार की तरफ से और सेबी की तरफ से सुन रहे हैं। तो इसी को ध्यान में रखते हुए ऐसा लगता है कि इस बजट में वही कोशिश की गई है। तो इस कारण से क्या हुआ, फ्यूचर ऑप्शन की वॉल्यूम को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने यहीं पर टैक्स बढ़ा दिया, एसटीटी बढ़ा दी, और जिसके कारण शायद वॉल्यूम कुछ कम हो जाएगा। और दूसरी बात, चूंकि बाजार में तेजी ज्यादा है, इसको कंट्रोल करना चाहती थी, लेकिन इसको कंट्रोल करने के लिए उन्होंने टैक्स बढ़ाना ही सबसे उचित समझा और वही टैक्स इन्होंने बढ़ा दिया। यदि पर्सनली मुझे पूछा जाए तो income tax, short term capital gain और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन सबसे वर्स्ट टैक्स मैं मानता हूं, वर्ल्ड में होना चाहिए यदि कहीं होना चाहिए तो। लेकिन चूंकि अभी बाजार की तेजी है तो गवर्नमेंट ने इसको बढ़ाया है। लेकिन मैं इस उम्मीद में बैठा हूं कि जब बाजार के सेंटिमेंट खराब होंगे, कभी दो चार साल में कभी तो खराब होंगे, यदि ऐसा होता है तो इस टैक्सेशन को कम करके या हटाकर बाजार को उसमें बुश देने का भी काम गवर्नमेंट करेगी। लेकिन आज तो हमारे लिए ये अच्छी सूचना नहीं है, अच्छी इंफॉर्मेशन नहीं है। दूसरा पॉइंट, पिछले काफी समय से हम लोग Buyback में पार्टिसिपेट करते हैं और Buyback में जब हम कोई शेयर बेचते हैं तो हमें बाजार भाव से ऊंचा भाव भी मिलता है और साथ में उस वहां पर बेचे हुए शेयर्स पर हमें कोई इनकम टैक्स नहीं देना पड़ता है। तो यहां पर सरकार ने अभी ये चेंजेस कर दिया है कि Buyback वाले शेयर्स पर भी इनकम टैक्स देना पड़ेगा। तो यानी ये एक और टैक्सेशन इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से आ गया है, वो भी बाजार को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए या उसको कर्ब करने के लिए या उसको कंट्रोल करने के लिए कोशिश है। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस यह है कि कभी भी सरकार की कोशिश जो बाजार के तेजी या मंदी को रोकने के लिए होती है वो नाकामयाब होती है, क्योंकि बाजार वही करता है जो इसको करना होता है। बाजार में वही होता है, यदि आप किसी तरह का रेस्ट्रिक्शन लगाएंगे तो भी बाजार में पैसा आता है और बाजार तेज होता ही है, और यदि मंदी को रोकने की कोशिश करते हैं तो भी बाजार रुकना बहुत मुश्किल काम होता है। तो सरकार ने कोशिश जरूर की है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मीडियम टर्म में इस कोशिश का कोई इफेक्ट होने वाला है। हाँ, इतना जरूर है कि हमारे लिए, मैं पर्सनली इस बात से बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूं कि इस तरह के को टैक्सेस को लाए गए हैं। पिछले समय से हम देख रहे हैं कि सोना और चांदी, गोल्ड और सिल्वर में काफी तेजी आ रही है, स्पेशली गोल्ड में काफी तेजी आ रही है। तो गोल्ड की तेजी को कंट्रोल करने के लिए या कंज्यूमर को बेनिफिट देने के लिए, ग्राहकों को बेनिफिट देने के लिए गोल्ड की इंपोर्ट ड्यूटी कम की है। इसका मतलब रिसेंट जो बाजार के सिनेरियो थे उसको देखकर गवर्नमेंट ने यह एक्शन लिया है कि वहां 15% से घटाकर इंपोर्ट ड्यूटी 6% कर दी है। इसका इंपैक्ट क्या हुआ? इसका इंपैक्ट ये हुआ कि आज आप जब देखेंगे तो गोल्ड के प्राइस कम मिलेंगे और ये आपके घर में सुख शांति समृद्धि लेके आ रहा है और आपके घर में, आपकी फैमिली में, मैं जितने भी लेडीज हैं उनको खुश कर रहा है। तो ये उनको साधने का एक अच्छा तरीका है। जब हम बजट इस पे सुन रहे थे, लगभग 1 बजे के आसपास तक सब कुछ बजट में अच्छा चल रहा था, लेकिन उसके बीच में ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के आसपास एक फ्लैश क्रैश आया था, जो कोई सेलिंग आई थी मार्केट में, वो आपको ध्यान होगा लगभग सौ डेढ़ सौ पॉइंट निफ्टी उसमें टूटा था और उसके बाद में बाजार सेटल हो गया था, बाजार नॉर्मल चल रहा था। लेकिन जैसे ही डायरेक्ट टैक्सेस पे आने लगे और आते ही जब इन्होंने एसटीटी वगैरह को अनाउंस किया तो बाजार में वहां से क्रैश आया। हालांकि बाद में धीरे-धीरे बाजार ने ठीक भी किया। हो सकता है कि इस बाजार के ठीक होने के पीछे कोई सरकार का कोई इंस्ट्रक्शन एलआईसी को रहा होगा कि आप इसको सपोर्ट दीजिएगा। बाजार यदि बजट को नेगेटिव लेता है तो ये गवर्नमेंट के लिए अच्छा नहीं माना जाता है, तो वैसा ही कुछ हुआ होगा तो बाजार आज क्लोजिंग में आते आते ठीक हो गया। लेकिन सबसे बुरा यदि बाजार में कुछ हुआ है या बजट में कुछ हुआ है तो वो यही हुआ है कि उन्होंने इकोनॉमी के लिए बहुत कुछ अच्छा किया है, लेकिन इन्वेस्टर के लिए सिर्फ और सिर्फ गलत काम या खराब काम ही किए हैं, जिससे मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूं। मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी। लेकिन अब आप बात करते हैं कि हम सरकार ने इकोनॉमी के लिए क्या अच्छा किया। तो सबसे पहली बात जो मुझे लगी, इससे ऐसे तो बजट में बहुत सारी चीजें हैं और शायद मैंने अभी फाइन प्रिंट भी नहीं पढ़ा है, तो बहुत सारी चीजें हैं जो फाइन प्रिंट में मिलेगी, लेकिन जितना मैंने सुना उसमें नंबर एक सबसे बढ़िया बात लगी, 11 लाख करोड़ का इंफ्रास्ट्रक्चर का खर्चा। जैसा कि गवर्नमेंट इसी बात के लिए जानी जाती है कि इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्चा किया जाएगा, वो आगे पीछे कंपनीज का फायदा और हमारा फायदा होने वाला है। दूसरी बात, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए अभी तक क्या होता था कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जब कभी भी आता था तो उसमें कंपनीज को 35% से 45% टैक्स चार्ज किया जाता था, जबकि इंडियन कंपनी को 25% टैक्स चार्ज किया जाता था। तो वो सब माल एक भाव वाले बात तर्ज पर उन्होंने 35 टू 45 को कम करके 25 कर दिया, यानी कि पूरा स्टैंडर्ड एक कर दिया। लेकिन मुझे यहाँ पर एक और शिकायत है कि जब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट वाल में कंपनीज को 25 कर दिया गया तो आपके और मेरे जैसे इंडिविजुअल के लिए 25 क्यों नहीं किया गया? यदि वहाँ भी 25 कर देते तो हम खुश हो जाते, लेकिन यहाँ डिसअपॉइंटमेंट जरूर है। पूरे बजट में जो मुझे सबसे खुशी वाली पॉइंट लगा, खुशी वाला दिखा, वो दिखा कि बजट के स्टार्ट में फाइनेंस मिनिस्टर साहिबान ने ये बोला है कि मिडिल क्लास के लिए ध्यान रखा गया है। तो ये पहली बार ऐसा हुआ है जब मिडिल क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से बजट को दिमाग में कम से कम रखा गया है कि मिडिल क्लास का दिमाग में रखा जाए, और उसका रिजल्ट ये होगा कि आज तक बजट में हमेशा गरीबों का ध्यान रखा जाता है, लेकिन जब ये 240 सीटें आई तो यहाँ गवर्नमेंट को भी आँखें खुली कि हमारा रियल वोट बैंक तो मिडिल क्लास है, और यदि real vote bank middle class है उनका ध्यान नहीं रखा तो मतलब कि वो नाराज हो सकता है, इसीलिए मिडिल क्लास पे ध्यान दिया गया। और मिडिल क्लास पे ध्यान देने के लिए स्टैंडर्ड डिडक्शन आप पर पचास हजार से बढ़ाकर जो भी सैलरीड है उन पर पिचहत्तर हजार कर दिया गया। प्रॉपर्टी पर स्टाम्प ड्यूटी, ये सबसे बड़ी मिडिल क्लास की प्रॉब्लम होती है कि प्रॉपर्टी खरीदती है लेकिन स्टाम्प ड्यूटी इतनी महँगी होती है जिसकी कोई हद नहीं है। तो इसको स्टैंडर्डाइज करने के लिए मुझे लगता है, हालाँकि अभी कोई फिगर लेके नहीं आए हैं, पूरे कंट्री में एक करने के लिए आई थिंक छह परसेंट के आसपास ये करने का प्लान कर रहे हैं। तो ये यदि छह परसेंट हो जाती है तो प्रॉपर्टी के ट्रांजेक्शन बहुत ईजी हो जाएँगे। जो अभी तक एग्रीमेंट पर या पावर ऑफ अटॉर्नी पर जो प्रॉपर्टियां चलती है उसकी जगह रियल में ट्रांजेक्शन होंगे और रेवेन्यू सरकार को आएगी। छह की जगह पांच भी कर दे तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई बुराई है, लेकिन हाँ इसमें स्टेट गवर्नमेंट का भी हिस्सा होता है, इसलिए शायद उनको छह करना पड़ा हो। मिडिल क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से यदि हम देखें तो income tax में पंद्रह लाख तक की इनकम पर साढ़े सत्रह हजार रुपए का एडिशनल बेनिफिट आएगा। तो ये एक ठीक है, ये एक मिडिल क्लास के लिए अच्छा किया है उन्होंने कि ये income tax स्लैब कम होनी चाहिए। बल्कि मैं तो यहां तक कहूंगा कि मैंने एक वीडियो में पहले भी कहा है कि दस लाख तक पांच परसेंट से ऊपर टैक्स नहीं होना चाहिए, बीस लाख तक दस परसेंट के ऊपर टैक्स और बीस लाख के ऊपर पच्चीस परसेंट, बस यही होना चाहिए। तीस परसेंट की स्लैब होनी नहीं चाहिए। लेकिन जो भी गवर्नमेंट ने देश काल परिस्थिति के हिसाब से उचित समझा वो अपने बजट प्रस्ताव में रखा है। और हाँ, जैसा मैंने स्टार्ट में भी कहा कि अपने राजनीतिक एजेंडे को ध्यान में रखने के लिए बिहार और आंध्रा का नाम बजट में स्टार्ट में दिया कि सबसे पहले इनको खुश कर दो, तो बिहार के लिए जहां छब्बीस हजार करोड़ का पैकेज दिया है, वहीं आंध्रा के लिए पंद्रह हजार करोड़ का पैकेज दिया है। इसका मतलब यदि दो सौ चालीस सीटें आई हैं तो ये अच्छा रहा कि गवर्नमेंट उस तरह से काम कर रही है कि सबको काम करके सबको साथ में लेके काम कर सके, इसीलिए ये सब करना पड़ा उनको। तो जो भी है देश के डेवलपमेंट के लिए, देश के हित के लिए ये अच्छा ही हुआ। मिडिल क्लास स्पेशली एमएसएमई के लिए इन्होंने जो किया है टीडीएस, आज तक क्या होता था कि हम जैसे नॉर्मल बिजनेसमैन जिनके पास बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता है, बहुत बड़ी टीम नहीं होती है, और वो टीडीएस चुकाने में लेट कर जाती है, चाहे किसी भी रीजन से किया हो, तो उसमें पेनल्टी के प्रोविजन बहुत ज़्यादा थे, उनको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि पेनल्टी के प्रोविजन में जेल तक के प्रोविजन थे, तो उसको कंट्रोल करने के लिए वो पेनल प्रोविजन खत्म कर दिए हैं, जो एक आम नॉर्मल बिजनेसमैन के लिए जहां पर पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता है, वन मैन आर्मी होती है, एक व्यापार करता है, एक दुकान चला रहा है, उसको ये सब पेनल्टीज के प्रोविजन से बचत मिल जाएगी या सहूलियत मिल जाएगी। और साथ में गवर्नमेंट ने यह भी कहा है 1961 का income tax act पूरा चेंज कर दिया जाएगा। तो यदि वो पूरा चेंज कर दिया जाएगा तो आज के संदर्भ में एक नया एक्ट बन के आएगा, शायद एक दो साल में बनेगा, लेकिन ये मुझे लगता है कि एक अच्छा डिसीजन होगा। पूरे देश में 12 इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनेंगे, ये बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है। 12 ऐसे हब बनेंगे जहां इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट होगी। यदि ऐसा होता है तो ये देश के लिए बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि जब इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगा तो आम आदमी की, स्पेशली मिडिल क्लास के लिए ग्रोथ के चांस खुलते हैं। 12 में राजस्थान का भी नाम है, तो एक इंडस्ट्रियल कॉरिडोर शायद राजस्थान में भी मिले, ऐसा मुझे उम्मीद है। और मैं तो ये उम्मीद करता हूं कि ये कोटा को मिलना चाहिए, क्योंकि कोटा इंडस्ट्रियल सिटी के नाम से जानी जाती थी, लेकिन पिछले एक दो साल से एज ए एजुकेशन सिटी के नाम से भी इसका प्रभाव थोड़ा कम हो रहा है, तो यहाँ काम करने को बहुत ज्यादा नहीं है। तो यहाँ मैं उम्मीद करता हूं कि शायद कोटा के लिए कुछ बेनिफिट का काम हो जाए। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात है कि एटॉमिक पावर के लिए प्राइवेट सेक्टर के दरवाजे खोल दिए। इसका मतलब कि अडानी और अंबानी जैसे बड़े लोग एटॉमिक पावर को यूज करते हुए, एनर्जी को यूज करते हुए बिजली बना सकते हैं। इसका मतलब कि देश में बिजली का प्रोडक्शन बढ़ना है और पावर सेगमेंट में जो आप देख रहे हैं इस समय, वो सेगमेंट ऑटोमेटिकली अच्छा करेगा और अभी अच्छा भी कर रहा है, लेकिन अभी भी वैल्यू जोन में है तो शायद और भी अच्छा करेगा। तो ये एक ओवरऑल जो है इनिशियल फर्स्ट स्टेप में मेरे से जो बजट में लगा वही आपके सामने रखी है। यहाँ पर income tax स्लैब क्या हुई, एसटीटी क्या थी और क्या हो गई, ये सब बात करके मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, ये आप गूगल करके दो मिनट में देख सकते हैं। लेकिन मेन बात है कॉन्सेप्ट का, तो कॉन्सेप्ट में मुझे ही लगता है कि इकोनॉमी के लिए तो अच्छा बजट है, लेकिन इन्वेस्टर्स के लिए अच्छा बजट नहीं लगा है, जिससे मैं काफी डिसअपॉइंटेड हूं। पहली बार मोदी गवर्नमेंट के पहली बार ऐसा बजट है जिससे मैं इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से एज ए इन्वेस्टर डिसअपॉइंटेड हूं। आपको क्या लगता है, आपको ये बजट कैसा लगा? क्या जो फायदे दिए वो आपके लिए ज्यादा यूजफुल है या जो चीज एज ए इन्वेस्टर आपसे ले ले गए वो ज्यादा वेटेज रख रहे हैं? जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए all the best and happy investing. हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।